हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग class 12th के physics का हम लोग टॉप 100 महत्वपूर्ण objective प्रश्न का सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। वही प्रश्न करेंगे जो आपके एग्जाम 2024 में 100% पूछे जाएंगे, ठीक है। जितना भी प्रश्न आपको करवा देंगे उससे बाहर एक भी नहीं पूछा जाएगा। 35 में 35 आपका श्योर है टकराएगा। सिर्फ आप सभी को इस वीडियो को अंत तक देखना है और जितना भी वीडियो हम आपको बनाएंगे सभी प्रश्न को अच्छे तरीके से याद करते जाना है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखिएगा पहला प्रश्न क्या है और काफ़ी ज़्यादा लाजवाब क्वेश्चन है। क्या है आपका, किसी अनावेशित वस्तु पर एक कूलम्ब आवेश होने के लिए उसमें से निकाले गए इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डियर, अच्छे तरीके से याद रखिएगा। छः दशमलव दो पाँच गुने दस की घात अट्ठारह, इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी, छः दशमलव दो पाँच गुने दस की घात अट्ठारह, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए क्या है, किसी अचालक पदार्थ के गोले को आवेश देने पर वह वितरित, देखिए अचालक पदार्थ कर रहा है तो आवेश देने पर अब वितरित होता है सतह पर, सतह के अलावा अंदर भी केवल भीतर, इनमें से कोई बिल्कुल अचालक कर रहा है इनमें से कोई नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डियर आपका डी नंबर बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और इस चैनल पर जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए क्या है, दिए गए चित्र में जो ये चित्र आपको दिखाया गया है ना, देख सकते हैं, और ये दोस्त 2018 में डियर पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है ना। यदि आवेश क्यू पर कुल प्रभावी बल शून्य हो, ठीक है ना, यानी कैपिटल क्यू पर कुल प्रभावी बल शून्य हो तो कैपिटल क्यू बटे स्मॉल क्यू का मान क्या होगा। देखिए इसका जो मान होगा डियर टू रूट टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू रूट टू हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। देखिएगा अगला प्रश्न क्या है आपका, और 2018 में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान क्या होता है, बढ़ता है, घटता है, अचल रहता है, बढ़ या घट सकता है। देखिए उसका जो द्रव्यमान होगा ना वह बढ़ या घट सकता है डियर। ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका डी नंबर सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। देखिएगा अगला प्रश्न क्या है, किसी आवेश से, किसी आवेश से अनंत दूरी पर उस आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है। बतलाइएगा इस आवेश की विद्युत तीव्रता क्या होती है, शून्य होती है। क्या होती है डियर, शून्य होती है। किसी आवेश से अनंत दूरी पर उस आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है डियर, शून्य होती है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, यदि दो आवेशों की मूल बिंदु से दूरी बढ़ा दी जाए तो आवेशों के बीच विद्युतीय बल का मान क्या होगा, बतलाइएगा। 2024 के लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही क्वेश्चन करवा रहे हैं डियर, और यही सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में टकराएंगे, ठीक है ना। देखिए बतलाइए इसका जवाब क्या हो जाएगा, घट जाएगा। उस यदि दो आवेशों की मूल बिंदु से दूरी बढ़ा दी जाए तो आवेशों के बीच की विद्युतीय बल का मान क्या होगा, डिक्रीज करेगा, घट जाएगा, ठीक है। देखिएगा अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, आवेश ए एवं बी एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, आवेश बी एवं सी भी एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तब ए एवं सी क्या होगा, बतलाइए। तब ए एवं सी क्या होगा। देखिए ये प्रतिकर्षित हो, सॉरी प्रतिकर्षित होंगे। क्या होंगे? प्रतिकर्षित होंगे। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। देखिएगा अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, एक अनावेशित धातु कण को एक धनावेशित धातु के प्लेट के नजदीक लाया जाता है, धातु कण पर विद्युतीय बल का मान क्या होगा? इसका जो मान होगा डियर प्लेट की तरफ होगा। इसका मान किस तरफ होगा? प्लेट की तरफ होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। अगला देखिए, देखिए क्या है क्वेश्चन आपसे पूछा गया क्या है, एक बिंदु आवेश जिसका यानी क्यू को एक दूसरे बिंदु आवेश कैपिटल क्यू के चारों तरफ वृत्ताकार पथ पर घुमाया जाता है। ठीक है, विद्युत क्षेत्र के द्वारा, विद्युतीय क्षेत्र के द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? क्या गया कार्य डियर शून्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका ए सही जवाब हो जाएगा। अब बतलाइए आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? सभी स्टूडेंट बतलाइएगा। कई बार आपको हम ये क्वेश्चन करवा चुके हैं। दस नंबर प्रश्न का जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बतलाइए आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर, फैराड या फिर वोल्ट या फिर कूलम। बतलाइएगा इस इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बतलाना है, ठीक है ना। देखिएगा अगला प्रश्न, और 2020 के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था, आवेश की बीमा क्या होता है, यानी आवेश की डायमेंशन आपसे पूछा जा रहा है। इसकी बीमा 2020 में देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, 80 होता है। क्या होता है इसका बीमा? 80 होता है डियर। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश का परिमाण बराबर होता है। बतलाइएगा इलेक्ट्रॉन पर आवेश का परिमाण बराबर क्या होता है। देखिए इसका जो परिमाण बराबर होता है डियर एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस कूलम। क्या होगा इसका परिमाण? एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस कूलम के बराबर। उम्मीद करते हैं इस प्रश्न का जवाब आप सभी सही लगाए होंगे, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किसका अस्तित्व संभव नहीं है? बताइएगा किसका अस्तित्व है जो कि संभव नहीं है। देखिए इस सभी ऑप्शन को चेक करने के लिए एक दशमलव छः गुने ten to the power minus उन्नीस कूलम से भाग दीजिए। भाग देने पर उसका आंसर जो होगा पूर्ण गुणज के रूप में प्राप्त होगा, तो उसका अस्तित्व संभव है, और जिसका पूर्ण यानी पूर्णांक में आता है, दशमलव में आता है, उसका अस्तित्व संभव नहीं होगा। ठीक है, देखिए तो इसका जवाब डियर क्या होगा? इसका जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर देखिए अगर इसमें एक दशमलव छः गुने ten to the power minus उन्नीस कूलम से अगर आप भाग कीजिएगा ना, देखिएगा तो ये पूरा पूरा कटेगा नहीं, यानी पूर्ण गुणज में आंसर नहीं प्राप्त होगा। देखिए ये ये कट जाएगा, ये दशमलव बुरा ये कट जाएगा, चौबीस और सोलह का देखिए काटिएगा ना तो देखिए ये बट्टा के रूप में आ जाएगा। ठीक है, चार चौके सोलह, चार छः चौबीस, और दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, तीन बट्टे दो। देखिए पूर्णांक में रूप में आ गया, बट्टा के रूप में, यानी इसका अस्तित्व का मान संभव नहीं। और बाकी बात सभी देखिए कट जाएगा। देखिए सोलह सोलह तिया बत्तीस हो जाएगा, एक दशमलव छः से काटिएगा, ठीक है, सोलह चौके चौसठ, सोलह कम से देखिए सभी पूर्ण गुना जो है, बाकी बात ये आपका अस्तित्व इसका संभव नहीं है डियर, ठीक है ना। अगला देखिएगा, अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है आपका, स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगता बल किस नियम से दिया जाता है? स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगता जो बल है ना, वह किस नियम के आधार पर दिया जाता है, बतलाइएगा डियर। क्या इसका जवाब होगा? कुलम्ब के नियम के अनुसार, यानी कुलम्ब के नियम के अनुसार इस बल का मान दिया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। देखिए, दो आवेशों के बीच की दूरी दुगुनी करने पर उनके बीच का बल क्या होगा? दो अगर आवेश के बीच की दूरी दुगुनी करने पर उसके बीच बल का मान क्या होगा, बतलाइएगा। तो इसके बीच बल का मान क्या होगा डियर? ये चौथाई हो जाता है। क्या होता है? चौथाई हो जाता है। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, एक मीटर की दूरी पर स्थित समान दो आवेश आवेशों जिनका प्रत्येक का मान एक कूलम्ब है, दोनों के बीच वायु में बल आ, होगा। इन दोनों के बीच वायु में बल यानी कितने न्यूटन का होगा? नौ गुने दस की घात नौ न्यूटन का बल होगा डियर, ऑप्शन नंबर सी। और देखिए ये क्वेश्चन आपकी 2015 में पूछा गया था डियर, अच्छे तरीके से याद रखिएगा। मुक्त आकाश यानी फ्री स्पेस की परावैद्युतता यानी जो होती है एप्सिलॉन नॉट, इसको पढ़ते हैं एप्सिलॉन नॉट यानी परावैद्युतता, ये होती है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डियर, रट लीजिएगा। ये होती है आठ दशमलव आठ पाँच गुने ten to the power minus बारह फैराडे प्रति मीटर पढ़िए या फैराडे मीटर इनवर्स पढ़िए डियर, ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और देखिए ये क्वेश्चन आपके 2021 में पूछा गया था। देखिए क्या क्वेश्चन है आपका, जो राशि दिया गया है एक बट्टे फोर पाई, इसको एप्सिलॉन नोट पढ़िएगा, एक बट्टे फोर पाई एप्सिलॉन नोट का मान क्या होता है। और 2021 में डियर क्वेश्चन पूछा गया था, अच्छे तरीके से याद रखिएगा। इसका जो मान होता है डियर नौ गुने टेन टू दी पावर नौ न्यूटन मीटर स्क्वायर, इसको पढ़िएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर, इसको पढ़िएगा कूलम इनवर्स स्क्वायर, ठीक है ना। तो अच्छे तरीके से याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये सभी पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। चलिएगा अगला देखिए, किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युतता ये बराबर होती है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी जो हम आपको क्वेश्चन सभी करवा रहे हैं इसमें आपको एनसीईआरटी क्वेश्चन इस पर इसमें रहेगा, मॉडल सेट का क्वेश्चन रहेगा, प्रीवियस ईयर का जो जितना भी एग्जाम में पूछा गया सभी क्वेश्चन मिक्सिंग है डियर, सभी प्रश्न को अच्छे तरीके से याद करते जाइए, एक भी प्रश्न आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। पैंतीस में पैंतीस प्रश्न आपके एग्जाम में टकराएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए क्या है आपका, बतलाइए इसका जवाब बतलाइए सबसे पहले क्या होगा। उम्मीद करते हैं इसका जवाब आप सभी ऑप्शन नंबर ए लगाए होंगे, एप्सिलॉन बट्टे epsilon naught dear, option number बिल्कुल ए हो जाएगा। अगला देखिए, किसी विद्युतीय क्षेत्र में किसी बिंदु पर स्थिर परीक्षण आवेश यानी टेस्ट चार्ज यानी क्यू यानी क्यू नोट पर लगा विद्युत बल जो एफ सदिश हो तो उस बिंदु पर विद्युत तीव्रता का मान क्या होगा। डियर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। इस सदिश बराबर आपका होगा एफ सदिश बट्टे क्यू नॉट. क्या डियर, ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका ए सही जवाब होगा। अगला देखिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ठीक है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? और डियर 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था, अच्छे तरीके से इस क्वेश्चन को आप सभी याद में रखिएगा, ठीक है ना। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है डियर? न्यूटन प्रति कूलम होता है। क्या होता है? न्यूटन बट्टे कूलम, यानी न्यूटन प्रति, यही ऊपर जाता है ना तो इस ये इन्वर्स में बदल जाता है, न्यूटन कूलम इनवर्स, इसी को पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो न्यूटन प्रति कूलम यानी न्यूटन बट्टे कूलम या पढ़िए न्यूटन कूलम इनवर्स, जैसा आपका मन हो वैसा पढ़िए, ठीक है। अच्छा, लेकिन याद रखिए, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिए क्या है डियर, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बीमा क्या होती है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बीमा क्या होती है? M L T minus three A inverse होता है डियर, अच्छे तरीके से याद रखिएगा, बीमा पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की बीमा M L T minus three A inverse होता है डियर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला देखिए, एक बिंदु आवेश क्यू से आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण क्या होता है? इसकी तीव्रता का डियर जो परिमाण होता है ना, ये आपका वन बट्टे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट और ये मॉड में आपका कैपिटल क्यू बट्टे आर स्क्वायर होता है डियर, ठीक है ना। याद रखिएगा, आपके 2024 के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए ये होने वाला है, ठीक है ना। देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या आपका, एक प्रोटॉन एवं एक इलेक्ट्रॉन को समान विद्युत क्षेत्र में एक दूसरे से काफी दूर रखा जाता है, तो बतलाइए इनमें से क्या होगा। चार ऑप्शन दिया गया है, बतलाइए क्या होगा। देखिए डियर, इसमें से आपका ऑप्शन नंबर जो बी है ना, विद्युत बलों के परिमाण बराबर होंगे, बिल्कुल आपका यही सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन सदिश राशि है, बताइएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सदिश अदिश से एक क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए सदिश राशि कौन है, देखिए जिसके अंत में देखिए वो रहेगा ना, वो रहेगा, सॉरी जिसके शुरू में वो रहेगा ना, वो रहेगा, मोस्टली सभी के बात में नहीं करते हैं, ठीक है ना। ये सभी आपका होता है ना, आ, ये सदिश होता है, विद्युत, जैसे विद्युत तीव्रता आपका सदिश हो गया, ठीक है ना। आज जैसे आपका वेग हुआ, ये आपका क्या होगा, सदिश हो जाएगा, यानी वो और वो से स्टार्ट होगा ना, वो आपका क्या होगा, सदिश होगा। और जिसके, आ, जिसके अंत में ना ये आपका ये वाला नो रहेगा, वो भी जैसे तोरण हुआ, तोरण ये आपका सदिश, सभी के बात नहीं कर रहे हैं अब, ठीक है। चार पांच इसको ट्रिक के तरह आप लोग सदी सदिश लिख लीजिए और ट्रिक की तरह याद कर लीजिए, ऐसे हम एक ट्रिक बना देंगे इस पर, ठीक है ना। तो विद्युत तीव्रता जो है ना आपका ये सदिश राशि है, ठीक है ना। अगला देखिए, अगला है साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होती है, बतलाइएगा उसकी त्रिज्या क्या होती है डियर, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो बतलाइए क्या होगा, उसकी जो त्रिज्या होती है डियर, क्या होती है, उसकी त्रिज्या बढ़ती है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी भी ए ही लगाए होंगे। अगला देखिए, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है बताइएगा। क्या होता है? कूलाम मीटर। इसको पढ़िएगा, कूलाम मीटर पढ़िएगा, ठीक है ना। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक पूछा जाएगा आपसे, आपके एग्जाम में कूलाम मीटर होता है। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, और एनसीईआरटी का देखिए क्वेश्चन है, क्या है आपका, एक बिंदु आवेश प्लस क्यू किसी किसी क्या है, किसी विद्युत किसी वियुक्त लिखा है, किसी वियुक्त चालक तल से स्मॉल डी दूरी पर स्थित है। तल के दूसरी ओर के बिंदु पी पर क्षेत्र की दिशा क्या होगी? डियर बतलाइएगा इसका जवाब क्या होगा। इसकी क्षेत्र की दिशा तल के लंबवत तथा तल से दूर की ओर है। डियर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला देखिए, किसी बिंदु क्या है क्वेश्चन, किसी बिंदु धनावेश को किसी वियुक्त चालक गोले के निकट लाया जाता है, विद्युत क्षेत्र को दर्शाने वाला सर्वश्रेष्ठ चित्र कौन है? एन सी आर टी का क्वेश्चन है, बतलाइए। चार ऑप्शन में से कौन इसका सही जवाब हो जाएगा डियर, बतलाइए कौन सा सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका ए, आप लोग पढ़े होंगे तो आपको जरूर अनुभव हो गया होगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपका ए सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न क्या है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, चित्र में चित्र में विद्युत क्षेत्र रेखाएं दर्शाई गई है। देखिए विद्युत क्षेत्र रेखाएं दर्शाया गया है ना, देखिए जिनमें से एक विद्युत द्विध्रुव पी चित्र में दर्शाए गए हैं, देख सकते हैं यहाँ पर पी आपको विद्युत द्विध्रुव दर्शाया गया है। अनुसार है, निम्नलिखित प्रकथनों में से कौन सही है बतलाइए। चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जो कि डियर सही दिया गया है। देखिए ये आपका ऑप्शन नंबर जो सी है ना, द्विध्रुव बाईं ओर किसी बल का अनुभव करेगा, बिल्कुल सही जवाब है डियर, ऑप्शन नंबर आपका सी। इस 30 प्रश्न को अच्छे तरीके से एक बार देख लीजिए, ठीक है, और जितना भी क्वेश्चन करवा देंगे उससे बाहर आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो आप सभी लाइक कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में। अब से आपको रेगुलर वीडियो मिलने वाला है, ठीक है ना, प्रत्येक दिन एक दो तीन वीडियो मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही।